नमस्कार, Jharkhand में 14 लोकसभा सीटों के रुझान आ चुके हैं, जिसमें बीजेपी 8, जेएमएम 3, कांग्रेस 2 और आजसू एक सीटों पर लीड करती हुई दिख रही है। तो आइए बारी बारी से सभी सीटों पर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले गिरिडीह, जिसमें जयराम महतो, चंद्रप्रकाश चौधरी और मथुरा महतो हैं। तो आपको बता दें, चंद्रप्रकाश चौधरी आजसू पार्टी से हैं, जो कि तीन लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ तिरसठ वोट ला चुके हैं, जो कि सत्तर हज़ार वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं मथुरा महतो, जो कि जेएमएम प्रत्याशी हैं, वे दो लाख अस्सी हज़ार सात सौ चौंसठ सीट ला चुके हैं, जो कि सत्तर हज़ार पाँच सौ निन्यानवे वोट से पीछे चल रहे हैं। वहीं जयराम महतो की बात करें, जो कि निर्दलीय पार्टी है, वो दो लाख छियालीस हज़ार छः सौ छब्बीस वोट ला चुके हैं, जो कि एक लाख वोटों से पीछे चल रहे हैं। वहीं अब बात करते हैं खुट्टी की। खुट्टी में कालीचरण मुंडा, जो कि कांग्रेस के प्रत्याशी हैं, चार लाख चौंतीस सौ साठ वोट ला चुके हैं, जो कि एक लाख उन्नीस हज़ार चार सौ अस्सी वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं खूंटी से ही अर्जुन मुंडा, जो कि बीजेपी की प्रत्याशी हैं, दो लाख तिरासी हज़ार नौ सौ अस्सी वोट लाए हैं, जो कि एक लाख वोटों से पीछे चल रहे हैं। वहीं अब बात करते हैं लोहरदगा की। लोहरदगा से सुखदेव भगत कांग्रेस के पार्टी हैं, जो कि दो लाख पाँच हज़ार चार सौ चौरासी वोट ला चुके हैं और इकहत्तर हज़ार वोटों से आगे चल रहे हैं। समीर उरांव बीजेपी की पार्टी से हैं, वो एक लाख तैंतीस हज़ार आठ सौ सड़सठ वोट लाए हैं और इकहत्तर हज़ार वोटों से पीछे चल रहे हैं। वहीं चमरा लिंडा निर्दलीय पार्टी हैं, जिन्हें कुल बीस हज़ार सात सौ उनहत्तर वोट मिले हैं। अब बात करते हैं दुमका सीट की। तो दुमका से नलील सोरेन, जो कि जेएमएम के प्रत्याशी हैं, दो लाख छप्पन हज़ार दो सौ अड़सठ वोट ला चुके हैं और नौ हज़ार आठ सौ सत्तर वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं सीता सोरेन की बात करें, जो कि बीजेपी की प्रत्याशी हैं, वो दो लाख छियालीस हज़ार तीन सौ अड़तीस वोट ला चुके हैं और नौ हज़ार आठ सौ सत्तर वोटों से पीछे चल रही हैं। वहीं अब बात करते हैं सिंहभूम की। सिंहभूम से जोबा मांझी, जो कि जेएमएम की प्रत्याशी हैं, तीन लाख छियालीस हज़ार वोट ला चुके हैं और एक लाख वोटों से आगे चल रही हैं। वहीं गीता कोड़ा, जो कि बीजेपी की प्रत्याशी हैं, दो लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ चौहत्तर वोट ला चुकी हैं और एक लाख वोटों से पीछे चल रही हैं। वहीं अब बात करते हैं रामगढ़ की। रामगढ़ से विजय कुमार हंसदा, जो कि जेएमएम की प्रत्याशी हैं, दो लाख नवासी हज़ार एक सौ बत्तीस वोट ला चुके हैं और सैंतालीस हज़ार वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं ताला मरांडी बीजेपी के प्रत्याशी हैं, दो लाख इकतालीस हज़ार आठ सौ सड़सठ वोट ला चुके हैं और सैंतालीस हज़ार वोटों से पीछे चल रहे हैं। वहीं लोबिन हेम्ब्रम की बात करें, जो कि निर्दलीय पार्टी से हैं, उन्हें कुल वोट इक्कीस हज़ार चार सौ इक्यानवे प्राप्त हुआ है। वहीं अब बात करते हैं पलामू से। पलामू से विष्णु दयाल राम, जो कि बीजेपी पार्टी से हैं, छह लाख दस हज़ार दो सौ सत्तर वोट ला चुके हैं और दो लाख चालीस हज़ार वोट से आगे चल रहे हैं। वहीं दूसरे नंबर पर ममता भुइयां, जो कि आरजेडी प्रत्याशी हैं, तीन लाख उनहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस वोट लाए हैं, जो कि दो लाख चालीस हज़ार वोट से पीछे चल रही हैं। वहीं कामेश्वर बैठा, जो कि बीएसपी से हैं, कुल वोट उनतीस हज़ार प्राप्त हुए हैं।
वहीं हजारीबाग की बात करें तो हजारीबाग से मनीष जायसवाल जो कि बीजेपी के प्रत्याशी हैं, तीन लाख चालीस हजार वोट लाए हैं और एक लाख अड़तालीस हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं जयप्रकाश भाई पटेल जो कि कांग्रेस के प्रत्याशी हैं, एक लाख इक्यानवे हजार तीन सौ तिहत्तर वोट लाए हैं और एक लाख अड़तालीस हजार वोटों से पीछे चल रहे हैं। वहीं हजारीबाग से ही संजय कुमार मेहता जो कि निर्दलीय पार्टी हैं, अस्सी हजार चार सौ बहत्तर वोट प्राप्त किए हैं। वहीं अब बात करते हैं गोड्डा से। गोड्डा से निशिकांत दुबे बीजेपी प्रत्याशी चार लाख छिहत्तर हजार छः सौ दस वोट लाए हैं, जो कि अस्सी हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं दूसरे नंबर पर प्रदीप यादव कांग्रेस प्रत्याशी हैं, जिन्हें कुल वोट तीन लाख पंचानवे हजार सात सौ बारह और अस्सी हजार वोटों से पीछे चल रहे हैं। वहीं बात करें चतरा की तो चतरा से कालीचरण सिंह जो कि बीजेपी प्रत्याशी हैं, दो लाख छत्तीस हजार एक सौ पैंतीस वोट प्राप्त किए हैं और इक्यासी हजार वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं कृष्णानंद त्रिपाठी जो कि कांग्रेस प्रत्याशी हैं, एक लाख पचपन हजार एक सौ उनतीस वोट प्राप्त किए हैं और इक्यासी हजार वोटों से पीछे चल रहे हैं। वहीं अब बात करें कोडरमा से। कोडरमा से अन्नपूर्णा देवी बीजेपी प्रत्याशी हैं, जो कि तीन लाख तिरपन हजार छः सौ छियानवे वोट प्राप्त किए हैं और एक लाख छप्पन हजार पाँच सौ इकतीस वोट से आगे चल रही हैं। वहीं दूसरे नंबर पर विनोद कुमार सिंह जो कि सीपीआई से हैं, एक लाख संतानवे हजार एक सौ पैंसठ वोट प्राप्त किए हैं और एक लाख छप्पन हजार वोटों से पीछे चल रहे हैं। वहीं मनोज कुमार की बात करें जो कि निर्दलीय पार्टी है, छियानवे सौ तेरह वोट प्राप्त किए हैं। वहीं अब बात करते हैं धनबाद से। धनबाद से ढुलू महतो जो कि बीजेपी प्रत्याशी हैं, तीन लाख सड़सठ हजार चार सौ दो वोट प्राप्त किए हैं, जो कि एक लाख बारह हजार एक सौ पचपन वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं दूसरे नंबर पर बात करें तो अनुपमा सिंह जो कि कांग्रेस से हैं, दो लाख पचपन हजार दो सौ सैंतालीस वोट प्राप्त किए हैं और एक लाख बारह हजार एक सौ पचपन वोटों से पीछे चल रहे हैं। वहीं अब बात करें रांची तो रांची से संजय सेठ जो कि बीजेपी प्रत्याशी हैं, चार लाख तिरसठ हजार दो सौ तिरपन वोट प्राप्त किए हैं और संतानवे हजार तीन सौ सात वोटों से आगे चल रहे हैं। वहीं यशस्विनी सहाय कांग्रेस प्रत्याशी जो कि तीन लाख पैंसठ हजार नौ सौ छियालीस वोट प्राप्त किए हैं, जो कि संतानवे हजार वोटों से पीछे चल रही हैं। वहीं तीसरे नंबर पर देवेंद्र नाथ महतो हैं जो कि निर्दलीय से पंचानवे हजार वोट प्राप्त किए हैं। वहीं अब जमशेदपुर की बात करें तो जमशेदपुर से विद्युत वरण महतो जो कि बीजेपी प्रत्याशी हैं, चार लाख पंद्रह हजार चौवालीस वोट प्राप्त किए हैं और एक लाख सतहत्तर हजार तीन सौ बारह वोटों से आगे चल रहे हैं। समीर कुमार दूसरे नंबर पर हैं जो कि जेएमएम प्रत्याशी हैं और दो लाख सैंतीस हजार सात सौ बत्तीस वोट प्राप्त किए हैं, जो कि एक लाख सतहत्तर हजार वोटों से पीछे चल रहे हैं। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही। यदि आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाएं। साथ ही साथ आप वीडियो के साथ जुड़े रहें। अगली खबर बहुत जल्द मिलेंगे। Thank you.